कोई स्टिकर लगा ले या कोई भी घटना करे, वो कोई जानकार हो, ये मतलब बर्दाश्त से बाहर की घटना है। और बाकी जो अपराधी पकड़े गए हैं उनका सीधा वैसे मेरे से कोई लेना देना नहीं है कि वो कोई मेरे बहुत नज़दीक हो या जानकार हो।
हालाँकि आरोपियों को पकड़ लिया गया है, लेकिन जो गाड़ी पकड़ी गई है उस पर आपके नाम का स्टिकर लगा हुआ है और बड़ा आरोप लगाया जा रहा है। राजस्थान के विधानसभा चुनाव में अब काफ़ी कम समय रह गया है और चुनावी बिसात पूरी तरह से बिछ चुकी है। नेता जनता की नब्ज टोलने के लिए ज़मीन पर जा रहे हैं और सुबह से शाम तक चुनावी प्रचार कर रहे हैं और देख रहे हैं कि आखिर रुझान किस तरफ है। इस वक्त हम Ladnu विधानसभा में मौजूद हैं और हमारे साथ सीधी बातचीत के लिए मौजूद हैं Ladnu के विधायक और कांग्रेस प्रत्याशी अ, mukesh Bhakar. मुकेश जी, बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले तो rajasthan Tak पर आपका।
थैंक यू आंचल जी, आप यहाँ Ladnu तक आए और आप इंटरव्यू कर रहे हैं और मैं अपनी ओर से आपके चैनल का आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए और यहाँ तक पहुँच के आप मेरा इंटरव्यू करने आए, तो इसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ।
मुकेश जी, Ladnu में एक घटना होती है, एक तेरह साल की बच्ची का गैंगरेप होता है। हालाँकि आरोपियों को पकड़ लिया गया है, लेकिन जो गाड़ी पकड़ी गई है उस पर आपके नाम का स्टिकर लगा हुआ है और बड़ा आरोप लगाया जा रहा है।
देखिए, चुनाव का समय है और कोई स्टिकर लगा ले या कोई भी घटना करे, वो कोई जानकार हो, ये मतलब बर्दाश्त से बाहर की घटना है। और जिन आरोपियों को पुलिस ने अरेस्ट किया है तो मैं चाहूँगा कि सख्त से सख्त सज़ा उनको मिले। जो सज़ा कानून में सबसे ऊपर की सज़ा है वो उनको मिलनी चाहिए। और जिस तरह की घटना हुई है वो बहुत ही निंदनीय है, मैं अपनी ओर से यही कहना चाहूँगा। और बाकी जो अपराधी पकड़े गए हैं उनका सीधा वैसे मेरे से कोई लेना देना नहीं है कि वो कोई मेरे बहुत नज़दीक हो या जानकार हो। हाँ, कुछ संगठन जैसे गोपुत्र सेना और इनमें जो लोग काम कर रहे हैं उनमें से जो अपराधी हैं तो उनको मैं समझता हूँ कि फास्ट ट्रायल में उनका केस चले और जल्दी से जल्दी उनको सज़ा मिले, ये मैं मेरी ओर से मांग करता हूँ।
आपकी विधानसभा में कई लोगों से हमने बातचीत की तो उनका ये कहना है कि mukesh Bhakar के खिलाफ साजिश भी की जा रही है।
देखो, चुनाव ये कुछ आपराधिक तत्व जो Ladnu पीछे पाँच साल बदनाम रहा, गैंगवार की यहाँ घटना हुई, आनंदपाल इनकाउंटर पूरे राजस्थान ने देखा, उसके बाद जो यहाँ झगड़े हुए, उससे पहले अपहरण यहाँ Ladnu में हुए, लोगों से फिरौती ली गई, ज़मीनों पे कब्जे हुए, सारे तरीके के काम पीछे पाँच साल में हुए। और मैं विधायक बनने के बाद मेरा सबसे पहला ये प्रयास था कि विकास और बाकी चीज़ें आगे है, लेकिन Ladnu को वापस कैसे शांतिप्रिय, जो ये चंदेरी नगरी है जो शांति के लिए, अमन भाईचारे के लिए जानी जाती थी, उसका जो अमन चैन भाईचारा खराब हुआ वो वापस कैसे हो। और मुझे ये कहने में खुशी है कि पीछे पाँच साल में कोई भी एक छोटी भी घटना हमने यहाँ आपराधिक तत्वों को नहीं होने दी और पुलिस ने कानून का राज यहाँ कायम किया और मैं उसी मुद्दे पे चुनाव लड़ने जा रहा हूँ। तो जो चुनाव है वो कोई भाजपा कांग्रेस से नहीं होके कुछ ऐसी ताकतें हैं जो इस Ladnu की, Ladnu में राजनीतिक सिस्टम से घुस के और इसको राजनीति और ताकत हथियाना चाहते हैं, जिसके बलबूते पे वापस वही जो पीछे पाँच साल में भाजपा के काल में यहाँ हुआ, एस एच ओ तक को यहाँ गोली मार दी, खुमाराम जो आ, पुलिस कांस्टेबल था वो शहीद हुआ, तो फैज मोहम्मद जो था हमारे नावा में वो इन, इन गैंग की वजह से वो शहीद हुए। तो ये बहुत बुरा समय पाँच साल पीछे का रहा और ये पाँच साल हमने इस Ladnu को वापस पटरी पर लाने का, वापस अमन चैन शांति भाईचारा सौहार्द, हिंदू मुस्लिम आए दिन यहाँ झगड़े होते थे, वो वापस चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, किसी को हमने जगह नहीं दी कि आप यहाँ Ladnu की शांति खराब करें। तो बहुत हद तक हमने कोशिश की। और ये चुनाव मैं कहूँगा कि आपराधिक गठजोड़ और षड्यंत्र पूर्वक कि जैसे अपराध अपराधी सोचता है, राजनीतिक आदमी और अपराधी में बहुत फ़र्क होता है। राजनीतिक आदमी अपनी बात को रखने के लिए, बात को मनवाने के लिए अलग तरीके होते हैं और अपराधी जो हैं वो एक अलग तरीके से सोचते हैं, अलग तरीके से काम करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि भाजपा के साथ जो आपराधिक गठजोड़ है वो इस Ladnu के लिए ठीक नहीं है, उसके खिलाफ मैं चुनाव लड़ रहा हूँ और उसके लिए चाहे जो कीमत मुझे चुकानी पड़ी मैं चुकाऊँगा, लेकिन यहाँ की जनता को मैं परेशान नहीं होने दूँगा, ये मैंने पहले से तय कर रखा है। और इस साजिश और षड्यंत्र हारेगा, ये मैं तय बता रहा हूँ आपको। मैं सब गाँवों में गया हूँ, सभी समाज सभी वर्ग के लोगों से मिला हूँ, तो चुनाव कांग्रेस पार्टी यहाँ जीतेगी और इन षड्यंत्रकारियों को जो साजिश कर रहे हैं उनसे पार नहीं पड़ने वाले।
मुकेश जी, आप एनएसयूआई के भी प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, राजस्थान यूनिवर्सिटी में भी चुनाव लड़ा है, 2018 में विधानसभा चुनाव आप पहली बार लड़े। अब क्या अंतर आप देखते हैं कि एक छात्र राजनीति का चुनाव था, एक मुख्य धारा की राजनीति का चुनाव है, दोनों में अंतर नजर आता है?
देखो, बिल्कुल दोनों अलग चुनाव है, अलग राजनीति है दोनों की। छात्र राजनीति एक आपका प्लेटफॉर्म है जो आपको छात्रों की आवाज़ बनने के लिए और आप लोग एक पहचान अपनी बना सकते हैं लोगों में, छात्रों की मदद करके। एक पूरे राजस्थान का स्टूडेंट छात्र वहाँ जयपुर आता है, यूनिवर्सिटीज़ में, जयपुर हो जोधपुर हो, जो भी यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ, तो वो एक आपको प्लेटफॉर्म मिलता है, एक पहचान मिलती है। और छात्र राजनीति में आप मुद्दों की राजनीति करते हैं, वो बहुत कुछ आपको सिखा देती है। तो मैं ये कहूँगा कि छात्र राजनीति से निकला हुआ आदमी अगर गांव की कस्बों की राजनीति में आता है, एमएलए चुनाव लड़ता है, एमपी लड़ता है, तो उसको बहुत कुछ सीख वो यूनिवर्सिटी दे देती है। और दोनों अलग है। हमारे पास छात्रों के लिए वहाँ करने के लिए सिर्फ मुद्दे उठाने के अलावा कुछ होता नहीं है। आज जब आप विधायक बन जाते हो, आपकी कलम चलती है, आप पे ताकत होती है, आप लोगों का भला कर सकते हो, लोगों का काम कर सकते हो, तो दोनों अलग है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि छात्र राजनीति हमें आगे बढ़ने के लिए जो सीख देती है, तो वो आगे की इस राजनीति को सरल कर देती है, आपको आगे बढ़ने का और ज़्यादा मौका मिलता है।
चूँकि मतलब आप चुनाव में इतना कम समय रह गया है, दर्शक ये भी जानना चाहते हैं कि स्केड्यूल क्या रहता है आपका, किस तरह से आप सब कुछ मैनेज करते हैं, कैसे गांव का दौरा होता है, क्या कुछ उस दौरान खाते हैं पीते हैं, अपना ध्यान कैसे रखते हैं?
देखो, वैसे तो पाँच साल जो आदमी राजनीति में आ गया, अब जिनको आराम करना है या वो तो बात अलग है, लेकिन जिनको ये है कि भाई हमें लोगों की सेवा करनी है, अपने आप को स्थापित करना है, लोगों के बीच अपनी जगह बनानी है, तो बहुत मुश्किल शेड्यूल होता है, बहुत कुछ भी आपके हाथ में नहीं होती चीज़ें। और जब से मुझे टिकट मिला है तो मैं मुश्किल से दो तीन घंटे रात को सो पाता हूँ। मैं दिन भर, जैसे अभी दौरे मेरे चालू हो गए गाँव में जनसंपर्क के, तो सुबह सात बजे घर से निकल के दस बजे तक मिलना जुलना, दस बजे से मीटिंग चालू हो जाती है। शाम को दस साढ़े दस बजे तक, रात को दस बजे तक मीटिंग्स ख़त्म होती है। फिर दस से वापस सुबह दो तीन बजे तक हमें रात को लोगों में जाना होता है। कुछ जो मुद्दे हैं, कुछ लोग, लोगों की बातें हैं जो हमसे रखना चाह रहे हैं, या कुछ जो नाराज़गी होती है वो बैठ के उन लोगों से हमें पूरी करनी होती है। तो बहुत मुश्किल समय रहता है, बहुत ही मतलब शेड्यूल, खाना, ये सब चीज़ें गौण हो जाती है इस समय कि आपको सिर्फ लोगों के बीच जाना है, चुनाव जीतने के लिए मेहनत करनी है। तो कुछ वैसे शेड्यूल नहीं होता कि आप अपनी मर्जी से कि मैं पाँच घंटे सोना है, छः घंटे सोना है, ये खाना है। दिन में एक एक वक्त जब सारे लोगों के साथ दौरे पे होते हैं, संपर्क में होते हैं, जनसंपर्क में होते हैं, तो वहीं बीच में कुछ ना कुछ खा लेते हैं और बाकी कहीं चलते हैं, कहीं केलों से तोल रहे हैं, कहीं सेब से, कहीं गुड़ से, तो वही कुछ खा के काम चल जाता है। तो ये एक महीना जो है हर बार चुनाव का बहुत टफ होता है और सारा कुछ चीज़ें जनता पे निर्भर होती है कि आप पे कुछ नहीं होता, आप अपनी मर्जी से कुछ कर रहे हो। ये मुझे नहीं लगता जो जीतने के लिए चुनाव लड़ता है या जो लोगों को साथ रखना चाहता है, लोगों की बात को सुनना चाहता है, उस राजनेता के हाथ में कुछ अपने हाथ में नहीं होती चीज़ें।
बिल्कुल, फल तो जनता के ही हाथ में है, आप चाहे केले से तोले फ़िलहाल, और फल तो मिल ही जाएगा जो भी होना होगा। लेकिन एक चीज़ है कि आपको पद मिले हैं, चाहे एनएसयूआई में प्रदेश अध्यक्ष का पद हो और उसके बाद फिर अब और लगातार आपको जिस तरह से पहली लिस्ट आई उसमें आपका नाम था, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस मजबूत दिख रही थी यहाँ से, और शायद यही कारण रहा होगा कि पहली लिस्ट में नाम आ गया।
देखो, मैं मतलब पहला आदमी हूँ जो इस राजस्थान में जो एनएसयूआई का भी इलेक्टेड प्रेसिडेंट रहा हूँ और यूथ कांग्रेस का भी इलेक्टेड मैं प्रदेश अध्यक्ष रहा हूँ। तो वो था, फिर मेरे पाँच साल का काम था, पार्टी ने सर्वे करवाए, पार्टी ने अपने हिसाब से सब चीज़ें देखी जो उनका क्राइटेरिया होता है, उसके बाद मेरिट के आधार पे उन्होंने टिकटें जारी की। तो मैं समझता हूँ कि ये टिकट जनता की टिकट है, लोगों से जो सर्वे हुआ, लोगों ने जो अपनी मत रखा कि हमें वापस टिकट दोगे तो हम जीता सकते हैं, तो वो मैं ये समझता हूँ कि पार्टी ने जो फैसला किया वो लोगों से सर्वे पे और Ladnu की जनता ने टिकट देके देके भेजा। फिर ऑर्गेनाइजेशन का मेरा खुद का जो अनुभव था, पार्टी में मैंने काम किया है, एनएसयूआई का मैं राष्ट्रीय सचिव भी रहा, दूसरे प्रदेशों में भी काम के लिए गया, यूनिवर्सिटी इलेक्शंस में मैंने ऐसा कोई प्रदेश नहीं होगा, दूसरा राज्य नहीं होगा जहाँ जाके मैंने गुजरात, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यूपी, हर जगह जा जाके मैंने काम किया। तो उसी की वजह है कि अब कांग्रेस पार्टी की जो संगठन के लोग हैं जिन्होंने पार्टी के अंदर काम कराया, पार्टी के विभिन्न पदों पे रहे हैं, तो उनका एक पार्टी का अलग क्राइटेरिया होता है, वो अलग से उन लोगों को अप्रिशिएट करते हैं। टिकट भी जो मेरी हुई वो पहली लिस्ट में इसी वजह से दी कि, और कांग्रेस ये मैसेज देना चाहती थी कि हम नए लोगों को लड़ा रहे हैं। वहाँ देखोगे आप भाजपा में पहली लिस्ट में आए सब दिग्गज, और कांग्रेस ने जो लड़ा है नए लोग, लिस्टें पहले निकाली उसमें, तो वो ये मैसेज देना चाह रहे कि हम नए लोगों को आगे लाना चाहते हैं, जो गैर राजनीतिक परिवार के लोग हैं उनको आगे लाना चाहते हैं। तो ये तो जनता की टिकट है और पार्टी का जो फैसला है हमारे आला कमान का वो सर्वोपरि सब लोगों के लिए।
अब अगर बात की जाए सचिन पायलट की, और तो उनको लेकर के लोग लगातार कह रहे हैं कि आपकी, आप उन्हीं के कैंप से आते हैं, मानेसर भी आप गए, और लोगों से जब हमने यहाँ पर बात की तो उनका कहना है कि Mukesh Bhakar सरकार बचाने में ही लगे रहे, काम नहीं किया।
देखो, ये तो जो लोग हैं अपनी बात रखेंगे। अब जिस नेता के साथ जुड़े हुए थे उसे निभाना खून में हमारे कि जब जिससे जुड़ गए तो उसको पीठ नहीं दिखानी। और रही बात जो लोग बात कर रहे हैं, इस Ladnu में मैंने विकास को नहीं कम होने दिया। आज आप यहाँ देखोगे डेवलपमेंट जो पीछे के सालों का और ये पाँच साल का बराबर है, और मैं लड़ी ही इसी पे रहा हूँ। मेरे विपक्षी भी ये कहते हैं कि विकास तो बहुत हुआ, लेकिन विकास से क्या होता है, हम लोग दूसरे मुद्दों के लिए साथ जा रहे हैं, चुनाव में और जा रहे हैं। तो ये कोई Ladnu में कोई आदमी नहीं कह सकता कि डेवलपमेंट के काम रुक गए हों या विकास, वो एक आदमी की सोच होती है। मैं यहाँ महिला कॉलेज लाया और मैंने खुद ने कहा, मेरे से लोगों ने नहीं मांगा। मैंने पिछले चुनाव में ये कहा कि मेरी सोच है, क्योंकि मैं छात्र राजनीति में रहा हूँ, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आया हूँ और मैं चाहता था कि हमारी यहाँ जो बच्चियाँ हैं वो पढ़े, तो मैं गर्ल्स कॉलेज लेके आया, यहाँ वो स्टार्ट हो गई। और मैं जिस मकसद से लाया था कि शहर की जो बच्चियाँ थी, बाकी जो गाँव की कहीं डीडवाना पड़ जाती है कॉलेज, कहीं सुजानगढ़ पड़ जाती है, तो शहर की जो माइनॉरिटी की मुस्लिम बच्चियाँ थी वो उर्दू सब्जेक्ट, मुझे किसी ने बताया कि उर्दू सब्जेक्ट नहीं होने की वजह से और पास में कॉलेज नहीं होने की वजह से बारहवीं के बाद उनको भेजते नहीं थे कॉलेज, पढ़ाई छुड़वा देते थे। तो आज 250 बच्चियाँ पढ़ रही है, अभी हमने कॉलेज का उद्घाटन, उसका शिलान्यास भी किया। तो ये नहीं कह सकते यहाँ कृषि मंडी में लेके आया, पहले खूब नेता रहे लेकिन नहीं खुली कृषि मंडी तो मैंने खुलवाई। डीवाईएसपी ऑफिस, एडीजे कोर्ट, यहाँ की सीवरेज, और इतने काम है कि मतलब लास्ट बजट तक मेरे पास बचा नहीं कि मैं क्या और लेके आ सकता हूँ यहाँ के लिए। तो विकास तो खूब हुआ यहाँ, और जो राजनीतिक परिस्थितियाँ थी वो मुझे ठीक लगा, वो मैंने किया, और जनता भी मेरे साथ रही उसमें। पब्लिक ने कहा कि अगर आज अपने नेता को धोखा दोगे तो कल हमें भी दे सकते हो आप, तो पब्लिक साथ है। और मैं समझता हूँ कि पार्टी के अंदर जो आम राय बनी, वापस सब चीज़ें सेटल हुई, तो वो एक पार्ट था और वो पार्टी के अंदर ही था। हम कोई कहीं पार्टी से ये नहीं था कि बगावत करके कहीं जा रहे हैं, और हमेशा पहला ये राय था कि अपनी बात रख सकते हैं लेकिन कांग्रेस पार्टी के साथ रहना।
छात्र राजनीति की बार बार आप बात कर रहे हैं, जब आप चुनाव लड़े थे तब हनुमान बेनीवाल का आपको कितना साथ मिला?
कौन सा चुनाव?
जो छात्र राजनीति का आपका चुनाव था, राजस्थान यूनिवर्सिटी का जो चुनाव था।
मैं पहला चुनाव लड़ा जब मैं ज़्यादा परिचित नहीं था। 2010 में मेरा पहला इलेक्शन था, 2004 में बंद हो गए थे। तो हनुमान जी से मेरी उस समय मुलाकात नहीं थी, इलेक्शन होने के बाद मैं उनसे मिला था। तो उसमें उनका कोई खिलाफ पक्ष वाली इतनी कोई बात नहीं थी उस चुनाव में। वो चुनाव के बाद ही मैं, हालांकि क्योंकि मैं खुद यूनिवर्सिटी से रहा, उनको नाम से जानता था, लेकिन मेरी मुलाकात मेरे इलेक्शन के बाद हुई। तो पक्ष विपक्ष वाली उस चुनाव में कोई ज़्यादा खास हनुमान जी से रिलेटेड कुछ था नहीं उस चुनाव में।
अब कैसे संबंध है?
अब उनकी अलग पार्टी है, मैं अलग विचारधारा से आता हूँ। मान सम्मान है उनका मेरी नज़र में, हमेशा था और है, क्योंकि खुद की पार्टी बनाई है, मेरे से सीनियर है, तीन चुनाव जीते हैं, एमपी चुनाव भी वो जीते हैं। तो एक वो हम यूँ कहें कि भाई आदमी कुछ भी नहीं है मैं सब कुछ हूँ, तो वो बात नहीं है। अगलों ने अपने सिस्टम से काम किया, मेरे हमेशा उनके लिए सम्मान है, और वो चाहे इलेक्शन से आमने सामने भी लड़ लें, कुछ भी हो जाए, लेकिन सम्मान जो है वो हमेशा रहेगा।
सम्मान है, कभी राजनीतिक राय लेने की आवश्यकता पड़ी है?
नहीं, राजनीतिक राय की तो नहीं हुई, पर वैसे ही कहीं मिलना मिल जाते हैं कहीं प्रोग्राम्स में या और, तो ठीक है, बातचीत हो जाती है। तो ऐसा कोई राय लेने की अभी तो ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन हाँ, मिलना जुलना कहीं ना कहीं कार्यक्रमों में, कभी ना कभी कोई पार्टी का प्रोग्राम मतलब कोई सामाजिक कार्यक्रम है, कहीं शादी ब्याह हो तो वहाँ मिलना जुलना हो जाता है। तो बाकी ऐसा नहीं है कि कभी राय मशवरे की और वैसी कभी ज़रूरत पड़ी हो।
आ, एक सवाल ये भी है कि आ, Mukesh Bhakar ने कई लोगों को चुनाव लड़वाया है, राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात करें, प्रभा चौधरी को चुनाव लड़वाया है, और अगर आप ही की एज ग्रुप की बात की जाए तो उसमें कई ऐसे चेहरे हैं जो ये कहते हैं कि Mukesh Bhakar उनको मैदान में लेकर के आए, निर्मल चौधरी को भी आप ही मैदान में लेकर के आए।
देखो आंचल जी, मेरा ये सोचना है कि राजनीति में आप सिर्फ खुद बनने के लिए और मैं चुनाव लड़ता रहूँ और सब कुछ ही मुझे मिल जाए, वो सोच के लोग हैं। मेरा वैसा नहीं है। मेरी राजनीति और मैं जिस लाइन पे चला हूँ पहले दिन से, मेरा ये है कि लोगों को अपने साथ वालों को मजबूत करो, उन लोगों को तो आप मजबूत होगे। कहीं भी आपका साथी है, कहीं उसको ज़रूरत पड़ रही है, कोई भी राजनीतिक उसको सलाह की ज़रूरत है, उसको काम की, उसको सहयोग की ज़रूरत है, तो आप उसका साथ दो। तो मैं हमेशा इस लाइन पे चला हूँ कि खुद के साथ साथ अपनी टीम को मजबूत करो, अपने जो साथ लोग हैं जिन्होंने आपका साथ दिया है उनका वापस आप ताकत से साथ दो। उसमें बहुत लोग जीत गए, कई चुनाव हम नहीं भी जीते, लेकिन जो अच्छे लोग थे उनका मेरा हमेशा मन रहा है कि उनकी मैं मदद करूं जितनी मेरे से बन पाए, और उसमें काफ़ी हद तक मैं सफल भी रहा और काफ़ी लोग हमारी टीम के, मैंने नहीं बनाए, हम सब ने मिल के, जो राजनीति में एक अकेला कुछ नहीं कर सकता, पूरी टीम है, उसने मिल के बनाए और बहुत लोग अच्छी जगह पहुंच भी गए। कई लोग अभी लाइन में हैं और जो अच्छा काम करेगा, जनता के बीच रहेगा, सेवा करेगा, हमेशा हम उनकी मदद करेंगे और अपने से जितना बन पाएगा उतनी लोगों की मदद के लिए और छात्र नेता या जो युवा नेता उनकी मदद हमेशा करते रहेंगे।
किंग बनना ज़्यादा पसंद है या किंग मेकर ज़्यादा बनना पसंद है?
देखो, किंग मेकर और किंग की बजाय मैं कहूँ कि एक आप कुछ ना कुछ ऐसा करो कि उससे रिजल्ट निकले, कुछ निर्माण हो, तो उसमें चाहे किंग बन जाओ, कभी किंग मेकर बन जाओ, लेकिन कुछ ना कुछ करते रहो अपने लोगों को डेवलप करने के लिए, उनकी मदद के लिए, तो उसमें जो निकल बने वो ठीक है।
बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये जानना चाहते हैं कि निर्मल आपको कहाँ पर मिले, और राजस्थान यूनिवर्सिटी का जब चुनाव हो रहा था तो लोग यही कह रहे थे कि Mukesh Bhakar निर्मल चौधरी को चुनाव लड़वा रहे हैं, और एक बड़ी जीत भी थी क्योंकि निर्दलीय मैदान में थे वो।
देखो, मैं जिस स्कूल से पढ़ा, शेखावाटी स्कूल अलोसल में, सीकर के एक छोटा कस्बा, वहाँ मेरे गांव के नज़दीक है, वहाँ निर्मल पढ़ रहा था। बारहवीं करने के बाद मेरा एक कज़न है, उसके साथ जयपुर आया, मेरे साथ रहने लग गया था। फिर एलबीएस कॉलेज में एडमिशन हुआ, धीरे धीरे जाके काम करना शुरू करा। कोई छात्र राजनीति से संबंधित था, कोई किसी का माइग्रेशन निकलाना है, किसी की कोई मदद करनी है, किसी की हॉस्पिटल में काम है, तो शुरू से उसका ऐसा नहीं था कि वो कोई राजनीति करने के हिसाब से जयपुर आया है, पढ़ने के हिसाब से आया था। लेकिन क्योंकि साथ रह रहा था तो धीरे धीरे लोगों की मदद करते करते उसकी भी टीम बन गई। और जब कोरोना काल था, जब कोई भी छात्र नेता बहुत एक्टिव नहीं था, उन तीन साल में, दो साल में इसने बहुत काम किया लोगों का, छात्रों का, वहाँ जाके कोई भी छोटी भी समस्या होती थी तो एक नाम उभर के आ गया, लोग साथ हो गए। और जब इसने पूछा कि मुझे इलेक्शंस लड़ने हैं तो इलेक्शन लड़ना है, तो मैंने ये कहा कि आपकी टीम है, लड़ सकते हो, हमसे जो मदद बनेगी करेंगे। तो इसने अपने आप को जो ग्रूम करा वो खुद ने काम करके करा और खुद की टीम बनाई, खुद के तरीके से लोगों की मदद की, खुद को लोग सोशल मीडिया और इसके ज़रिए लोगों तक पहुंचाया। तो हमने सिर्फ हौसला दिया उसको और बाकी उसने अपने दम पे सारा कुछ किया।
कई लोग ये भी कहते हैं कि निर्मल चौधरी को विधायक का, का चुनाव जो है लड़ना चाहिए। क्या अगली बार निर्मल मैदान में होंगे?
देखो, जो आदमी राजनीति में आ गया वो, जैसे मैंने कहा छात्र राजनीति एक प्लेटफॉर्म आपको नाम दे देता है। तो अब मेरा ये मानना है कि अभी तो उसकी उम्र नहीं है, पच्चीस साल का अभी हुआ नहीं है, आगे जहाँ भी हो अपने एरिया में जाके लोगों से मिलेगा, उनकी काम करेगा, उनकी सेवा में रहेगा, तो वो ही एक रास्ता है आदमी के विधायक बनने का। तो मैंने भी जब भी बात हुई उसे यही कहा है कि भाई अपनी जो भी कॉन्स्टिट्यूंसी है वहाँ जाकर लोगों के बीच रहे जब, और इस इलेक्शंस के बाद और लोगों का मन जीतो, ताकि लोग ये कहने लगे कि नहीं जैसे यूनिवर्सिटी वो जीता, वो स्थिति खुद को ही बनानी पड़ेगी। तो मेरा ये मानना है कि जब आप आ गए हो राजनीति में तो लड़ना चाहिए एमएलए एमपी, उससे आपको थोड़ी ताकत मिलती है लोगों का मदद करने की, लोगों की सेवा करने की। तो लोगों में रहेगा, जाएगा, सेवा करेगा, तो सब लोग हम बने हैं तो दूसरे भी बनेंगे, निर्मल भी बनेगा।
क्योंकि अब राजनीति में छात्र राजनीति हो या मुख्यधारा की राजनीति हो, करीब से देख ली है तो एक अनुभव तो आपको भी हो गया है। अब सरकार को लेकर के क्या रुझान आप देख रहे हैं?
देखिए, हाँ, पहली बार मैं ये देख रहा हूँ, मैं लगभग 2003 के चुनाव से मैं इस राजनीति को देख रहा हूँ। तो हर बार जैसे जिसकी भी सरकार होती है तो खिलाफत हो जाती है, लोग, लोगों के काम नहीं हो पाते, योजनाएं भी सरकार लाती है तो उसका भी बहुत बेनिफिट नहीं मिल पाता, लोग योजनाएं आ भी जाती है लेकिन वोट नहीं डालते। ये मैं पहली दफ़ा देख रहा हूँ और कोई ये राजनीतिक बात नहीं है। जो योजनाएं सरकार लेकर आई उनका नीचे के तबके में, नीचे के लोग जो आखिरी लोग हैं, मतलब उसमें उसका असर है। तो और पहली बार भारतीय जनता पार्टी इतना बिखरा हुआ है पार्टी में, तो मुझे लगता है कि इस बार फिर से सरकार कांग्रेस की बन सकती है।
और उसका मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं लोगों के बीच गया हूँ तो लोग कांग्रेस को पसंद कर रहे हैं। और भाजपा का जो दस साल नरेंद्र मोदी जी को जो सिर्फ धर्म के नाम पर राजनीति, हिंदू मुस्लिम के नाम पर राजनीति, और वो सब देख के लोग बोर हो चुके हैं। वो चाहते हैं कि हमारे लिए कोई ना कोई अच्छी योजनाएँ बने, सामाजिक सुरक्षा की योजनाएँ बने, हमें सरकार कुछ फ़ायदा दे और कुछ डेवलपमेंट के काम हो। तो उसके बल पे मुझे लगता है। और जो टिकटें पार्टी ने अच्छी बांटी है, एकजुटता के साथ लड़ रहे हैं राहुल जी, प्रियंका जी, हमारे सीनियर लीडर राजस्थान के, जो जिस तरह से चला रहे हैं मूवमेंट, जिस तरीके से प्रचार चल रहा है, तो मुझे लगता है कि सौ प्रतिशत सरकार बन सकती है कांग्रेस की।
पहले आप कह रहे थे कि बन सकती है और एक होता है कि बनेगी, तो मतलब आपको कहीं ना कहीं संदेह हो रहा है, कुछ ऐसी परिस्थिति हो गई क्या?
नहीं, मैंने ऐसा कहा है कि पहले कभी दूसरी सरकार नहीं बनी है। हमने योजनाएं भी दी जो तेरह की सरकार थी, फिर वसुंधरा जी ने भी कुछ ना कुछ ठीक ही किया होगा, तो वो बनी नहीं। तो मैं कह रहा हूँ पहली बार बन सकती है। मैं ऐसे नहीं कह रहा कि हम भाजपा से हार रहे हैं। सरकार मुझे लगता है कि पिछली बार 96 थी, तो मैं जितना आसपास की सीटों पे नज़र डाल पाया हूँ, क्योंकि खुद चुनाव लड़ रहा हूँ तो पूरे राजस्थान का मुझे नहीं पता, लेकिन जिस तरह का पैटर्न देख रहा हूँ मैं वोट का, और जिन जिन सीटों पे मेरी मैं बात हुई है या जो मेरे आसपास की सीटें हैं, तो उनसे मुझे लगता है कि पिछली बार से ज़्यादा अच्छी स्थिति में कांग्रेस रहेगी।
कितनी सीट आ रही है? पार्टी की ओर से सीएम फेस कौन होगा? अभी तक क्योंकि डिक्लेयर नहीं किया है, चाहे कांग्रेस हो बीजेपी हो, लेकिन बीजेपी ने कहा है कमल का फूल होगा, लेकिन कांग्रेस की तरफ से कौन होगा, व्यक्ति बताइएगा।
देखो, कांग्रेस तो हमारे आला कमान है, वो तय करेगा सीटें आने के बाद। और अभी हम लोग गांधी परिवार, खड़गे साहब, उनके नेतृत्व में लड़ रहे हैं, गहलोत जी, पायलट जी, डोटासरा जी, इन सब के नेतृत्व हम यहाँ लड़ रहे हैं। तो सीएम फेस तो पार्टी को तय करना है, पार्टी, और मुझे जहाँ तक लगता है कि हम भी हमारे नेतृत्व के उसके नीचे चुनाव लड़ रहे हैं, लीडरशिप के नीचे। तो टिकटें पहले तो चुनाव जीते हैं लोग, उसके बाद पार्टी जो फैसला करेगी बहुमत से वो सबको मान्य होगा।
एक आखिरी सवाल रहेगा कि पिछले चुनाव में सचिन पायलट को लेकर के लोगों को ये आस थी कि उन्हें सीएम बनाया जाएगा और इसलिए पूर्वी राजस्थान से उन्हें बहुत ज़्यादा वोट मिले, और अब इस समय ऐसा कुछ भी नहीं है। तब ऐसे में लगता है कि लोग क्या सोच रहे होंगे कि अगर उन्हें सीएम बनाया जाता तो ज़्यादा सीटें आ सकती थी।
देखो, जहाँ जिस नेता का प्रभाव होता है वहाँ ये सच है कि अगर वो सीएम बनाने का सीएम फेस घोषित करे या सीएम बनाने की बात चले तो लोगों में ज़्यादा जोश होता है, लोग वोट देते हैं। तो ये तो तय बात है कि जब लोगों को ये था कि सीएम बना सकते हैं तो ज़्यादा जोश था, ज़्यादा पोलिंग करी, ज़्यादा लोगों ने भागदौड़ करी। और आज की स्थिति में जो वोट सचिन पायलट जी का फॉलोअर है, चाहे किसी भी जाति धर्म का हो, वो जहाँ सभाओं में जा रहे हैं वैसे ही भीड़ आ रही है, उनके कई वोट दे रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अब जोश का तो मैं नहीं कह सकता कि कितने प्रतिशत क्या ऊपर नीचे होगा, लेकिन पायलट साहब का जो फॉलोवर है वो कांग्रेस को वोट देगा, क्योंकि जिस तरह से उनकी डिमांड है, मेरे यहाँ भी वो नॉमिनेशन में आए और भी मैं सोशल मीडिया के थ्रू, न्यूज़ के थ्रू रोज़ देख रहा हूँ, हर जगह जैसे जैसे उनको बुलाया जा रहा है। तो मुझे लगता है कि जो पूर्वी राजस्थान था वो कहीं उससे ऊपर नहीं तो उससे नीचे भी सीटें नहीं देगा। तो मुझे लगता है अच्छी स्थिति कांग्रेस की रहेगी।
एक सवाल और रहेगा, क्योंकि आपने ऐसा बोला कि सचिन पायलट को जो पसंद करता है वो कांग्रेस को वोट देगा। अब सचिन पायलट को आप भी फॉलो करते हैं, कहीं ना कहीं उनकी राजनीति से आप भी प्रभावित हैं, आपने भी सरकार पर सवाल उठाए थे, तो क्या ये माने कि अगर Mukesh Bhakar को कोई चीज़ गलत लगेगी तो फिर सरकार अपनी ही सरकार क्यों ना हो, वो उस पर भी सवाल खड़े कर सकते हैं?
देखो, जो मुद्दे हमारे थे और जो हमें लगे वो हमने उठाए, और उसका बहुत सी चीज़ों का लीडरशिप ने बैठ बैठ के उन मुद्दों को निपटाए भी। और मैं ये समझता हूँ कि जब आप इस सार्वजनिक जीवन में, राजनीति में हो, तो आपको जब कुछ चीज़ गलत लगे तो उसको बोलना चाहिए आपको। नहीं तो मैं समझता हूँ कि सिर्फ आप हर जगह समझौतों की राजनीति करने लग जाओगे या जनता के मुद्दों पे नहीं बोलोगे तो जनता भी आपको छोड़ देगी। हाँ, ये हो सकता है कि कई बार प्लेटफॉर्म गलत हो या प्लेटफॉर्म ठीक हो, वो बात अलग है। बाकी मैं जहाँ मुझे लगेगा कि ये जायज़ मुद्दे हैं तो मैं बोलूँगा, उसमें मैं कोई अपनी राजनीति में कोई किसी तरीके का समझौता नहीं करूँगा। ये मैं तय करके आया हूँ पहले से, जब से राजनीति में आया हूँ। तो जो भी मुझे गलत लगेगा, सही लगेगा, उसके पक्ष में भी बोलूँगा और जो गलत लगेगा उसके खिलाफ भी बोलूँगा।
जी, तो देखिए Mukesh Bhakar हमारे साथ थे और उनका ये कहना है कि अगर उन्हें जो गलत लगेगा, चाहे सरकार अपनी ही सरकार क्यों ना हो, उसके खिलाफ भी ये बोलेंगे और हर बात का बेबाकी से जवाब देने की कोशिश की है। आपने हमारे साथ बात की मुकेश जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन निधि के साथ मैं आंचल गुप्ता, rajasthan Tak के लिए।